जय माता दी। मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। होंठ के ऊपर हमेशा पपड़ियाँ पड़ी रहती हैं, होंठ हमेशा फटे रहते हैं। देखिए, फटे होंठों पर मैं कई वीडियो दे चुकी हूँ, लेकिन होंठ के ऊपर हमेशा पपड़ी पड़ जाना कि होंठ फटते तो नहीं है, लेकिन होंठों के ऊपर मोटी मोटी आपको पपड़ी महसूस होती है। आपको ऐसा लगता है मोटी मोटी पपड़ी पड़ी है। अगर आप कभी लिपस्टिक लगा लेते हैं या लिप बाम लगाते हैं तो वो पपड़ियाँ दूर से नज़र आती हैं। इसके लिए हम क्या करें? तो इसके लिए यहाँ पर आपको बहुत ही बेहतरीन चीज़ बताने वाली हूँ, एकदम घरेलू चीज़ें बता रही हूँ, इनमें आपका कुछ खास खर्चा नहीं होना है। बस वीडियो को बहुत ध्यान से और पूरी सुनिएगा। देखिए, अगर आपको अपने होंठ हेल्दी रखने हैं, गुलाबी रखने हैं, चमकदार रखने हैं, तो उसके लिए आपको सबसे मेन चीज़ अपनी नाभि में रोज़ दो बूंद सरसों का तेल ज़रूर डालना है। ज़्यादा नहीं, केवल दो बूंद। रात को जब आप सोने के लिए लेटते हैं उस समय अपनी नाभि में दो बूंद सरसों का तेल डाल लीजिए। पंद्रह बीस मिनट आप सीधे लेटे रहिए, बस। आपके होंठ हमेशा एकदम चिकने, मुलायम और चमकदार बने रहेंगे। रंगत भी आपके होंठों की धीरे धीरे सुधरनी शुरू हो जाएगी। उसके अलावा आपके होंठ कभी फटेंगे नहीं। आप कितनी भी हवा में निकल जाएं, कैसे भी मौसम में निकल जाएं, अगर दो बूंद सरसों का तेल आप रोज़ अपनी नाभि में डालते हैं, आपके होंठ कभी नहीं फट सकते। अब लेकिन हम बात कर रहे हैं पपड़ियों की। होंठ पर होंठ फटते तो नहीं हैं, लेकिन पपड़ियाँ महसूस होती हैं। तो उसके लिए आपको हर तीसरे दिन अपने होंठों की स्क्रबिंग करनी है। अब होंठों की स्क्रबिंग कैसे करेंगे? अपने होंठ पर हम स्क्रब कैसे यूज करें? क्योंकि जो रेडीमेड स्क्रब आता है हमें अपने होंठ पे यूज करना नहीं है। वो होंठ पर यूज करने से उसके साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं, आपके होंठ काले पड़ सकते हैं, होंठों में दाने पड़ सकते हैं, इसलिए वो यूज का आपको नहीं करना है। आपको घरेलू तरीके से अपने होंठ के ऊपर स्क्रब करना है। कैसे करेंगे? जिस समय आप ब्रश करते हैं, कई तरीके आपको बताऊंगी, लेकिन सबसे आसान तरीका ये है, जब आप ब्रश करते हैं उसी समय ब्रश करते करते जो आपने ब्रश ले रखा है, क्योंकि ब्रश जब आप करते हैं मंजन का झाग हो जाता है। अब उसी ब्रश को आपको अपने होंठों के ऊपर धीरे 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 आधे मिनट तक चला देना है, क्योंकि उस समय आपके होंठ एकदम भीगे हुए होते हैं, बहुत मुलायम होते हैं। जो भी आपके स्किन होंठों के ऊपर डेड स्किन होती है या पपड़ियाँ होती हैं, वो एकदम फूल जाती हैं। तो जब आप वही टूथब्रश अपने होंठ के ऊपर धीरे धीरे आधे मिनट तक घुमा देंगे तो डेड स्किन निकल जाएगी और जो पपड़ियाँ हैं वो भी धीरे धीरे करके दो तीन दिन में ही एकदम क्लीन हो जाएंगी और आपके होंठ एकदम चिकने हो जाएंगे। अब बताइए, क्या इससे सस्ता और इससे बेहतरीन कोई तरीका हो सकता है? मेरी समझ से नहीं हो सकता। आप करके देखिए, दो तीन दिन में एकदम आपके होंठ बढ़िया हो जाएंगे। अब दूसरा तरीका, आप अपने होठों को पहले भिगो लीजिए, यानी कि कुल्ला कीजिए, पानी से आपके होंठ भीग जाने चाहिए। उसके बाद में बारीक दाने की एक चौथाई चम्मच चीनी अपने हथेली पर ले लीजिए। जो बहुत बारीक दाने की चीनी आती है, वो एक चौथाई चम्मच चीनी अपनी हथेली पर रख लीजिए। दूसरी उंगली को आप गीला कीजिए और गीली उंगली में वो चीनी लगाइए और धीरे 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 अपने होठों के ऊपर आपको इससे मसाज देनी है। ये एक नेचुरल स्क्रब है जिसका किसी तरह का कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। आपके होठों के ऊपर इससे ना तो दाने पड़ेंगे, न ही छाले पड़ेंगे। और जो आपके होठों की डेड स्किन है, जो आपके होठों पर पपड़ियाँ पड़ती हैं, वो एकदम क्लीन हो जाएँगी, निकल जाएँगे। ये भी आपको अधिकतम चार या पाँच बार ही यूज करना पड़ेगा और हंड्रेड परसेंट आपको फ़ायदा खुद दिख जाएगा। एक चीज़ आपको और बता रही हूँ, जब आप नहाने जाते हैं उस समय सबसे पहले अपने चेहरे को गीला कर दीजिए। जब आप फेस को गीला करेंगे आपके होंठ भी गीले हो जाएंगे। नहाने के बाद में, क्योंकि आप उतनी देर नहाएंगे आपके होंठ, आपका चेहरा सब भीगता रहता है। नहाने के बाद में जिस टॉवेल से आपको पोंछना है या कोई एक अलग रुमाल रख लीजिए, उसको हल्का सा गीला कीजिए और अपने भीगे होंठों को धीरे धीरे रगड़ के पोंछ दीजिए। आपके होंठों की डेड स्किन निकल जाएगी, जो पपड़ियाँ पड़ती हैं वो एकदम पूरी तरीके से क्लीन हो जाएंगी और आपके होंठ एकदम मुलायम चमकदार हो जाएंगे। नियमित अगर इस तरीके से आप अपने होंठों की सफाई का ध्यान रखेंगे, आपके होंठ बहुत जल्दी नेचुरल गुलाबी रंग में बदलना शुरू हो जाएंगे। यानी कि कितने भी काले होंठ हैं, मैं ऐसा नहीं कहती कि वो एकदम गुलाबी हो जाएंगे, क्योंकि जिनके जन्म से होंठ काले हैं वो गुलाबी नहीं हो सकते, लेकिन आपको अपने जो होंठों पर चेंज आएगा आपको खुद दिखेगा कि होंठों की रंगत काफ़ी सुधर गई है, काले होंठ थे आपके उससे काफ़ी अच्छे हो गए हैं, काफ़ी अच्छे दिखने भी लगे हैं, ये आप खुद महसूस करेंगे। तो इस तरीके से छोटी छोटी चीज़ों का अगर हम ध्यान रखते हैं, अपने शरीर के ऊपर अगर हम थोड़ी सी मेहनत करते हैं, अपनी हम थोड़ी सी केयर करते हैं, तो हमारा पूरा फेस, पूरा बॉडी हमेशा एकदम हेल्दी रह सकता है। नमस्कार, धन्यवाद।